Hello friends, welcome to learn services, this is Ram Soni. आज हम डिस्कस करेंगे mppsc 2022 Mains के बारे में। बोल देखिए, mppsc 2022 Mains के लिए हम कैलेंडर को देखेंगे तो यहाँ पाएंगे कि राज्य सेवा मुख्य परीक्षा 2022 का जो कैलेंडर है इसे बोला गया है कि 30 अक्टूबर 2023 से लेकर 4 नवंबर 2023 तक हो सकता है। बोल देखिए, टेंटेटिव डेट है, आने वाले कल में चेंज भी हो सकता है बिकॉज मोस्ट ऑफ उस समय इलेक्शन भी होगा, तो पॉसिबिलिटी है कि थोड़ा आगे पीछे हो सकता है। आगे तो नहीं होगा, पीछे ही जाएगा और भी आगे जाएगा, मतलब इसके बाद ही जा सकता है। लेकिन अभी जो हम कैलेंडर के हिसाब से हम चलें तो रफली हमारे पास में 75 से 80 दिन का टाइम है और इस टाइम ड्यूरेशन में हम तैयारी कैसे करें आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे प्रॉपर तरीके से, कौन कौन सी चीज़ों को हमें फॉलो करना चाहिए, कौन कौन सी चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए। Let's talk everything one by one. एक और महत्वपूर्ण चीज़ है, 10 तारीख से आपकी जो मेंस की आंसर मेंस की जो क्लास है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो जो लोग भी मेंस की क्लासेस ज्वाइन करने के इच्छुक हैं वो कॉल कर सकते हैं। नंबर है double eight two six zero double three zero eight four. इस नंबर पर कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आइए डिस्कशन की शुरुआत करते हैं। mppsc Mains 2022 में भी हम लोग छः सात पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। सबसे पहला पॉइंट है सेलेक्टिव रीडिंग, बिकॉज टाइम बहुत कम है तो आपको बिल्कुल सेलेक्टिव रीडिंग करनी पड़ेगी। मतलब अंधाधुंध तरीके से ऐसा नहीं कि आप कोई किताब उठाओ और पढ़ना शुरू कर दो, बिना सोचे समझे कोई भी किताब अननेसेसरी नहीं पढ़ना है आपको। इस चीज़ को ध्यान रखना है कि आपको वही चीज़ पढ़ना है जिसको आपको दोबारा रिवाइज करने का आपके पास टाइम रहे। That is the first thing. Second thing is that जब भी आप रीडिंग करें प्रॉपर तरीके से एक शॉर्ट नोट्स तैयार करते चलें। मतलब ऐसा नहीं कि रैंडमली पढ़ते पढ़ने बैठ जाओ, ऐसा बिल्कुल गलती नहीं करना है। शॉर्ट नोट्स की कॉपी अपने साथ रखना है और शॉर्ट नोट्स बनाते चलना है। मतलब बहुत लंबे लंबे नहीं, मतलब की वर्ड्स के पॉइंट्स जो है लिखते चलेंगे। सेलेक्टिव रीडिंग में एक बड़ा क्वेश्चन ये होता है कि भाई कौन कौन से टॉपिक्स को पढ़ना चाहिए, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, किस गहराई तक पढ़ना चाहिए। ये दोनों चीज़ें जो है काफ़ी अहम होती हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है कि पिछले पाँच छः साल के प्रीवियस क्वेश्चन जो है आप प्रॉपर तरीके से देख लें और उसको सिर्फ एक बार नहीं बार बार देखें। बिकॉज क्या होता है, एक बार देखने से आइडिया नहीं लगती है। आप जब उसको बार बार देखते हो तो माइंड में चीज़ें प्रोसेस होती हैं और जब प्रोसेस होती हैं तो माइंड उस चीज़ का पैटर्न तैयार करता है। तो यहाँ पर आपको ये आइडिया देता है कि ये टॉपिक को हमें इस गहराई तक पढ़ना चाहिए, तब हम बेहतर तरीके से आंसर को लिख पाएंगे, है ना। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए ज़रूरी है कि सेलेक्टिव रीडिंग करें, अननेसेसरी जो है किताबें पढ़ने की कोशिश ना करें कि किसी ने बोल दिया कि हाँ ये पढ़ लो इससे हो जाएगा, ये पढ़ लो इससे हो जाएगा। नहीं, आपको बिल्कुल सेलेक्टिव रीडिंग करनी है और वो एनालिसिस खुद से करनी है। पिछले पाँच छः साल के प्रीवियस क्वेश्चन प्रॉपर तरीके से देखिए, वहाँ से आपको आइडिया मिलेगी और उसको एक बार नहीं कई बार देखिए तो वो चीज़ें माइंड में प्रोसेस करेंगे, उसके बाद में आपको आइडिया लगने जाएगी कि क्या चीज़ें पढ़ना है और किस लेवल तक पढ़ना है, है ना।
प्रयास करें कि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको लिखने की भी हैबिट डालें। लिखने से क्या होता है कि आपको डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट समझने में आसानी होती है, है ना। ऐसे में कोई भी क्वेश्चन यदि हम बात करें, जैसे मान लो एग्जाम में यदि मान लो पूछा गया हिस्ट्री में आ, कोई भी आई I mean mean, कोई भी क्वेश्चन पूछ लिया गया कि मध्य प्रदेश का जो फ्रीडम स्ट्रगल है उसमें क्या कंट्रीब्यूशन है, तो जब भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मध्य प्रदेश का स्वाधीनता संग्राम में क्या योगदान रहा है, तो वहाँ पे आपके जेहन में कुछ क्वेश्चन आएंगे, कुछ पॉइंट्स आएंगे। जैसे कि एक तो ये ज़रूरी है लिखना कि भाई जो आई मीन फ्रीडम स्ट्रगल में किसने किसने कंट्रीब्यूट किया, तो एटलीस्ट दो चार छः फ्रीडम फाइटर्स का नाम पता होना चाहिए। इसके बाद एक ये भी लिखना ज़रूरी होता है कि जो महत्वपूर्ण जो सत्याग्रह हुए हैं आप उसके बारे में लिख सकते हैं, झंडा सत्याग्रह बारे में लिख सकते हो, जंगल सत्याग्रह बारे में लिख सकते हो, चरण पादुका हत्याकांड के बारे में भी आप लिख सकते हो। तो ये भी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। 1857 रिपोर्ट की यदि हम बात करें तो वहाँ पर इस नीमच से शुरुआत होती है विद्रोह की, ये चीज़ें आप कोट कर सकते हो। तो ये चीज़ जब आपको इन्फॉर्मेशन होती है तो लिखने में आसानी होती है। मतलब कहने का मतलब ये है कि जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हो और उसको लिखते भी हो तो लिखने से क्या होता है, माइंड डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स की तरफ जाता है, तो माइंड फिर ये तैयार करने लग जाता है कि हाँ मुझे ये चीज़ें पढ़ना चाहिए, चीज़ें छोड़ना चाहिए। बिकॉज देखो सिर्फ देखने से काम नहीं बनेगा, आपको लिखना ही पड़ेगा। जब आप लिखोगे तभी जाके माइंड आपका चलना शुरू होगा। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, है ना। तो यहाँ पे आपको सेलेक्टिव रीडिंग करने के लिए जरूरी है कि पिछले पाँच छः साल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखें और उसको लिखें भी, और जब आप लिखेंगे तब आपको पता चलेगा कि ये लिखना ही छोड़ना है ना। तो पहली बात तो यह है सेलेक्टिव रीडिंग। The second thing is that mains की बात करें तो बहुत ज़्यादा भी वक्त तो हमारे पास है नहीं, हमारे पास पचहत्तर अस्सी दिन का टाइम है, तो हमें रैंडमली तो पढ़ना नहीं है। लेकिन फिर भी यदि हम एक नॉर्मल पर्सपेक्टिव से देखें कि यदि किसी कैंडिडेट ने चूंकि प्रीलिम्स क्वालिफाई कर रखा है तो प्रीलिम्स क्वालिफाई कर रखा है तो उसका इतना लेवल होता है कि लगभग सब्जेक्ट्स के बारे में एवरेज अंडरस्टैंडिंग उसके पास होती है। अब जब एवरेज अंडरस्टैंडिंग होती है तो उस हिसाब से जब एनालाइज करें चीज़ों को तो यहाँ पर आप पाएंगे एज ऑफ नो हमारे पास हमारे जो स्टार्टिंग के जो पेपर हैं bpsc मेंस के, वो तीन नंबर, पाँच नंबर, ग्यारह नंबर के क्वेश्चंस का पैटर्न होता है। तीन नंबर क्वेश्चन की बात करें मोस्टली ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट के होते हैं, क्वेश्चन पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो भी ठीक है, मतलब उसमें बहुत कुछ आइडिया आपको होती नहीं है। कई बार कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहाँ पे तो आप देखकर ही आपको आइडिया लग जाती है कि हाँ ये लिखना है। कुछ क्वेश्चन में आपको कुछ पता नहीं होता कि भाई ये कहाँ से आया, ये टर्म ही कहाँ से आया, इसके बारे में आपको आइडिया नहीं होती है। जैसे मान लो उसे पूछ लिया गया जॉन रे कौन था, तो जॉन रे का नाम कभी सुना ही नहीं, तो आपको पता ही नहीं कि इन्वायरमेंटलिस्ट है, इकोनॉमिस्ट है, क्या है, मतलब बॉटनिस्ट है, क्या है, मतलब you don't know about that. तो कई बार ऐसी दिक्कतें आती हैं। तो थ्री मार्कर क्वेश्चन होते हैं ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में, आता है तो ठीक है, नहीं आता तो ठीक है, लेकिन तब भी इसमें दिखाया तो जिन लोगों ने प्रीलिम्स क्वालिफाई कर रखा है उनका नॉलेज बेस इतना होता है कि वहां पे लगभग साठ से सत्तर परसेंट क्वेश्चन आपको बाय डिफॉल्ट आते हैं, आमतौर पर ऐसा देखा गया है।
थ्री मार्कर क्वेश्चन लिखने कैसे हैं यदि हम बात करें उसकी, तो देखिए लिखना ये है कि आपको स्टार्टिंग में डिफाइन करने की कोई लाइन लिख देनी है जो उसके बारे में बोलती हो। सेकेंड थिंग इज दैट उसके बारे में तो कोई कंटेंट पता है आपको वो बता सकते हैं आप। कि जैसे पी एस एल वी के बारे में लिखना है तो आप बता सकते हो पी एस एल वी एक लॉन्चिंग व्हीकल है, इसमें कितने स्टेज हैं ये आप बता सकते हो कि थ्री स्टेज हैं, फोर स्टेज हैं, आप बता सकते हो, है ना, फोर स्टेज। इसके बाद तीसरा जो है इन्फॉर्मेशन जो है आप लिखें थ्री मार्कर में जो अच्छा रहेगा, उसमें न्यूज़ में तो कोई चीज़ इंपॉर्टेंट है, जैसे पी एस एल वी मान लो अभी यदि चर्चा में रहा न्यूज़ में या कोई अभी लॉन्च किया आपने, उसको आप कोट कर सकते हो। या तो इन्फॉर्मेशन नहीं है न्यूज़ के बारे में तो आप कंटेंट की ही चीज़ लिख सकते हो। जैसे आप बोल सकते हो P S L V is called as a work horse of India because P S L V के द्वारा पोलर सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल के द्वारा हम लोग काफ़ी सस्ते दाम पर इकोनॉमिकल प्राइसेस पे सैटेलाइट को आसानी से लॉन्च कर सकते हैं। तो ये चीज़ों को आप कोट करके वाइंड अप कर सकते हैं। तो थ्री मार्क क्वेश्चन इस तरह से लिखने हैं आपको। जैसे ही फाइव मार्कर में आप जाते हो तो यहाँ पर देखा जाए तो लगभग अस्सी से नब्बे परसेंट क्वेश्चन के बारे में आइडिया आपको होती है, कुछ ना कुछ तो आइडिया होती है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि आपको एग्जैक्ट आइडिया होती है कि भाई ये लिखना है तो उसे वही पता होना चाहिए, लेकिन आपको रफली आइडिया होती है। ऐसे क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो हम लिखते हैं वहाँ पे पहले तो आप डिफाइन कर दिए, यदि आपने उस टर्म को डिफाइन करना है तो उसके कंटेंट में थ्री मार्कर में आपने एक पॉइंट लिखा है, यहाँ पर कंटेंट में आप दो तीन पॉइंट लिख सकते हैं। इसके बाद में कोई न्यूज़ में चर्चा में रहा तो उसको आप कोट कर सकते हो। तो ये रहा फाइव मार्कर। बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता थ्री मार्कर और फाइव मार्कर में, थोड़ा सा कंटेंट में थोड़ा सा एक दो चीज़ें आप और लिख देते हो, दैट्स इट। जैसे आप इलेवन मार्कर में जाते हो तो इलेवन मार्कर में देखा जाए तो यहाँ पे नब्बे से पंचानवे परसेंट क्वेश्चन बाई डिफॉल्ट आपको आते हैं, ऐसा देखा गया है। ये नहीं कह रहा हूँ कि मतलब परफेक्ट नॉलेज उसके बारे में होता है, लेकिन आपको कुछ ना कुछ आइडिया उसके बारे में होती है। तो ऐसे क्वेश्चन की हम बात करें तो यहाँ पर जब आप लिखना शुरू करोगे तो यहाँ पर क्या होता है कि पहले आप उसको डिफाइन कर सकते हैं, मतलब जो इंट्रोडक्शन पार्ट है उसको आप लिख सकते हो। उसके बाद में आप जो कंटेंट लिख रहे होते हो उसमें चूंकि एक एनालिटिकल क्वेश्चन होता है, अब यहाँ पे इतना कंटेंट भी आपके पास नहीं होता कि भाई उतना आप लिख सको। ऐसे मान लो आपसे पूछा गया जंगल सत्याग्रह के बारे में या झंडा सत्याग्रह के बारे में इलेवन मार्कर, तो वहाँ पे इतना कंटेंट तो नहीं है कि आप इलेवन मार्कर में दो पेज भर दोगे। तो ऐसी क्वेश्चन में क्या होता है, एस्पेक्ट जनरेट करने होते हैं, है ना। उसके दो तीन एस्पेक्ट, जैसे झंडा सत्याग्रह का फ्रीडम स्ट्रगल में क्या कंट्रीब्यूशन रहा, इससे पैट्रियोटिज्म की भावना लोगों के अंदर पैदा हुई, ऐसे दो तीन पॉइंट्स बना के फिर आपको उसको एग्जरेट करना होता है, उसको फर्दर आपको एक्सपांड करना होता है। तो ये चीज़ें प्रॉपर तरीके से आपको करनी होगी। बाद में आप न्यूज़ में कोई चीज़ इन्फॉर्मेशन चर्चा में है उसको आप कोट कर सकते हैं, बाद में कंक्लूडिंग रिमार्क कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये रहा इलेवन मार्कर क्वेश्चन। तो यहाँ पर देखा इलेवन मार्कर क्वेश्चन की हम बात करें तो यहाँ पे जो इंट्रोडक्टरी पार्ट होता है इसको आमतौर पर माना जाता है, जैसे मान लो दो पेज आपने लिखने हैं इलेवन मार्कर क्वेश्चन, तो इसमें एक तिहाई पेज में आपने इंट्रोडक्टरी पार्ट लिख दिया, इसमें आपने उसको डिफाइन कर दिया और साथ में एक दो चीज़ें और बता दी। मिडिल पार्ट की बात करें तो मिडिल पार्ट में आपने बना रखा है कि दो एस्पेक्ट यहाँ पे और दो एस्पेक्ट यहाँ पे लिखेंगे, तो इस तरह से आपका ये दो तिहाई पेज कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में लास्ट में कंक्लूडिंग रिमार्क जो रिसेंट न्यूज़ है चर्चा में है उसको लिखकर हम कंप्लीट वाइंड अप कर देंगे।
तो लिखना बेसिकली आंसर आपको इस पैटर्न में है, लेकिन फिर भी मैं आपको बोल रहा हूँ कि अभी तक हमने जो फॉलोअप किया है बीते कुछ सालों में मेंस के कैंडिडेट्स को, उसमें काफ़ी अजीबोगरीब रिस्पॉन्स देखने के लिए मिला है। एक तो रिस्पॉन्स ये देखने के लिए मिला है कि देखो, सबसे बड़ी बात यह है कि इंसान को हमेशा लगता है कि हमें ये नहीं आता, हमें वो नहीं आता, बट ऑब्वियस सी बात है, बिकॉज जित कहते हैं ना, जितना आप पढ़ो उतना ही मन में कन्फ्यूज़न पैदा होता है। हालांकि मैं ये नेगेटिव सेंस में नहीं बोल रहा हूँ, बट मैं ये कह रहा हूँ कि भाई जितना कोई पढ़ता है ना, उतना उसके अंदर और भी ज़्यादा नॉलेज लेने की इच्छा पैदा होती है। दैट्स गुड थिंग एक्चुअली। तो देखा जाए तो वहाँ पे जो नॉलेज है वो तो अनलिमिटेड होता है, तो वहाँ पे तो बहुत सारा नॉलेज होता है, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो मिसिंग रहता है, तो पढ़ने की आपको इच्छा होती रहती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप बाकी चीज़ों को साइड में कर दें। यहाँ पर मैंने कैंडिडेट्स में देखा है कि वो बहुत सारा टाइम जो है पढ़ने में लगा देते हैं, लेकिन सारा खेल है आंसर राइटिंग का। सारा खेल किस चीज़ का है? आंसर राइटिंग का है। और यहाँ पर कई बार से मेंस देने वाले कैंडिडेट में मैंने ये कमी देखी है कि उनकी आंसर राइटिंग बहुत कमज़ोर होती है, उसमें प्रॉपर तरीके से काम नहीं करते और एग्जामिनेशन हॉल में बैठकर सबसे बड़ा जो दुख होता है उनको वही लगता है कि आंसर राइटिंग नहीं किया है, इसलिए आंसर की फॉर्मेटिंग जिस तरह से होनी चाहिए प्रॉपर तरीके से वो नहीं हो पा रही है। मतलब नॉलेज तो है, लेकिन उसको किस तरह से बेहतर आंसर के फॉर्मेट में तैयार किया जाए ये चीज़ मिस हो रही है, और उसके चलते नॉलेज होने के बावजूद भी वो जो लिखा हुआ आंसर है उसमें अच्छे नंबर नहीं मिल पाते हो और आप सिलेक्शन की लिस्ट से बाहर हो जाते हो। तो यहाँ पे मेरा सजेशन ये, जैसे एक और बहुत सिंपल सी बात बोली जाती है कि जैसे मान लो आपके पास में आपको किसी भी गाने की स्क्रिप्ट याद है, लेकिन उस गाने के स्क्रिप्ट याद होने से उस गाने को आप अच्छी तरह से गा लोगे ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप गाने को तभी अच्छी तरह से गा पाओगे जब आपने नॉलेज का उस गाने का प्रॉपर तरीके से रियाज किया होगा, प्रैक्टिस किया होगा, और भी कई बार, तब जाकर आपकी गाने का जो बोल है वो प्रॉपर तरीके से लगता है कि हाँ कोई गा रहा है। वही चीज़ यहाँ भी होती है। नॉलेज आपके पास में है, दैट्स फाइन, लेकिन नॉलेज मतलब स्क्रिप्ट बस केवल होने से काम नहीं चलेगा, उसको प्रॉपर तरीके से एक सिस्टमेटिक आंसर के रूप में लिखना, ये खेल होता है आंसर राइटिंग का, और तभी आता है जब उसकी प्रैक्टिस करी जाए। मैंने इतने सारे बच्चों की कॉपियाँ लगातार चेक की हैं, उसमें देखा है कि जब स्टार्टिंग में आंसर लिखे आते हैं तो उसकी क्वालिटी बहुत ही ख़राब होती है। बिकॉज ऑब्वियस बात है, यदि आप एक्सरसाइज भी करते हो तो शुरू में यदि आप रनिंग करने जाओगे ट्रैक में तो वहाँ पर 100-200 मीटर दौड़ने में ही आप हाँफने लग जाओगे, है ना। लेकिन जब लगातार प्रैक्टिस करी जाती है तो वहाँ पे 1-2 किलोमीटर 3 किलोमीटर भी आप दौड़ सकते हो। सेम चीज़ यहाँ भी चलती है, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना आपकी आंसर क्वालिटी बेहतर होती जाएगी। मतलब पहले दिन से आंसर राइटिंग क्वालिटी जो है आप उसको जज मत करो अपने आप को उसके कारण, बिकॉज हर किसी की लेवल एक सेम कंडीशन होती है कि यहाँ पे स्टार्टिंग में आंसर क्वालिटी खराब होती है, लेकिन बाद में धीरे धीरे जब आप आंसर राइटिंग करने लग जाते हो तो आपके आंसर में एक बैलेंस देखने के लिए मिलता है।
देखो वही आंसर हो सकता है किताबों में देखने के लिए मिल जाए, लेकिन वहाँ पे बैलेंस्ड आंसर आपको नहीं मिलेगा, वहाँ पे मोस्टली कंटेंट लिखा मिलेगा। लेकिन एक बेहतर आंसर राइटिंग का मतलब होता है कि आपका आंसर बैलेंस्ड आंसर है। ऐसे कहते हैं कि एक शरीर होता है, इसमें पूरा सिर होता है, फिर उसके बाद मिडल पार्ट होता है, उसमें हाथ पैर होता है, प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें होती हैं। उसी तरह एक बेहतर आंसर में देखा है तो वहाँ पर सारा बॉडी पार्ट कंप्लीट होना चाहिए, तभी जाकर वो एक बेहतर आंसर माना जा सकता है। और वो तक कब होगा? वो तभी होगा जब आपने प्रॉपर तरीके से प्रैक्टिस करी होगी। अदरवाइज कई बार ऐसा होता है कि दो पेज में आप लिख रहे हो, लिख रहे हो, कंटेंट लिख रहे हो, मिडिल पार्ट ही लिख रहे हो, और वही लिखते लिखते आपका पूरा पेज खत्म हो रहा है और बाद में कंक्लूजन लिखने का टाइम नहीं मिला, कंक्लूजन आपने लिखा नहीं और आपको पता होना चाहिए आपने कंक्लूजन मिस कर दिया तो डेफिनेटली आपके नंबर कट जाएंगे और आपको अच्छे नंबर नहीं मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ज़रूरी ये नहीं है कि यहाँ पे आप आ, कितना ज़्यादा पढ़ के आते हो, यहाँ पे ज़रूरी उससे ज़्यादा ये है कि आप कितनी आंसर राइटिंग करके आते हैं। सारा खेल आंसर राइटिंग प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है। और देखा जाए तो यदि आपने सेलेक्टिव रीडिंग करके प्रॉपर तरीके से आंसर राइटिंग अभी तक करी है तो आपके सिलेक्शन के चांस बाय डिफॉल्ट हो जाएंगे। बिकॉज मैंने देखा है कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स जिन्होंने चार चार पाँच पाँच बार मेंस दिया है, उनमें सब में एक कॉमन जो कमी है वो देखने के लिए मिली है कि आंसर राइटिंग उनकी स्किल कमज़ोर होती है, आंसर राइटिंग में बहुत ज़्यादा वक्त नहीं बिताते हैं और इसके चलते बेसिकली उनके नंबर मेंस में अच्छे नंबर नहीं आ पाते। अदरवाइज यदि नॉलेज की बात करोगे तो नॉलेज तो बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो पाँच पाँच बार से मेंस लिख रहे हैं तो उनके पास नॉलेज लेवल तो बाय डिफॉल्ट बहुत अच्छा होता है, लेकिन सिर्फ नॉलेज से लेवल से अच्छा नहीं होता, आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी होती है तभी जाकर वहाँ पर डिफरेंस क्रिएट होता है। तो यहाँ पे आप लोग प्रयास करें कि answer writing every single day करें, that will create a huge impact over there. चौथी पॉइंट मैं डिस्कस करना चाहूँगा mppsc mains के हमारे फ्रेंड्स के मन में। देखो एक्चुअली क्या होता है कि कभी-कभी ऐसा लगता है कि हम बहुत पिछड़ गए हैं और अब जो है हमारे बाकी जो कलीग्स हैं बहुत आगे निकल चुके हैं, अब मैं कैसे बैलेंस करूंगा। देखो मैं एक छोटी कहानी आपको सुनाता हूँ। बेसिकली जब आप किसी ऑटो में कभी बैठे हों, यदि आप बैठे होंगे तो आपको पता ही होगा, और ऑटो में जो सीट होती है उसमें आपने देखा होगा तीन लोग बैठ पाते हैं कायदे से, लेकिन मान लो ऑटो जा रहा है रास्ते में, उसने एक और आदमी को बैठा लिया यहाँ पे, और जो आदमी बैठता है तो उसमें देखा होगा शुरू में तो वो उसका अधिक, अधिकांश पार्ट बाहर रहता है और थोड़ा सा ही पार्ट उसके अंदर रहता है, लेकिन उस इंसान के अंदर कमिटमेंट है कि वो ढंग से बैठना चाहता है, तो जब ऑटो आगे चलता है वहाँ पे कई गड्ढे गुड्ढे आते हैं तो वो ऑटो वाइब्रेट करता है, तो वहाँ पर धीरे धीरे वो अंदर शिफ्ट होते होते प्रॉपर अपना स्पेस बना लेता है, है ना। मतलब जो इंसान लेट बैठा ऑटो में वो भी प्रॉपर तरीके से सिस्टमेटिक तरीके से बैठ सकता है। आपने ऐसा देखा होगा, अक्सर एक की बात नहीं कर रहा हूँ, हमेशा की बात होती है ऐसी। तो वही चीज़ यहाँ भी होती है, यदि आपके अंदर प्रॉपर डिटर्मिनेशन है तो अगले तीस चालीस महीने, तीस चालीस दिन भी यदि आपने प्रॉपर तरीके से ढंग से पढ़ा ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में, ऐसा नहीं कि यहाँ वहाँ कुछ भी पढ़ रहे हैं, ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में यदि आपने पढ़ाई करी है तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे, आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ेगा। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे आपको ये डाउन होने की जरूरत नहीं है भाई बहुत सारा टाइम निकल गया, आप कैसे होगा क्या होगा, don't worry about that thing. आप जहाँ भी हैं वहाँ से ही आप चीज़ों को एक्सेलरेट कर सकते हैं। लास्ट में मैं एक पॉइंट और डिस्कस करूंगा जो मुझे लगता है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहिए। देखिए This is very important for you और देखा जाए तो ये बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर सकता है। आंसर राइटिंग जो है उसमें मैंने बहुत कैंडिडेट को देखा है, कई बार वो इमोशनल हो जाते हैं और you know एक तरफ झुकाव उनका हो जाता है। आंसर राइटिंग करते वक्त इस चीज़ को ध्यान रखें, प्रॉपर बैलेंस बना के रखें। मतलब ऐसा नहीं है कि आपको इमोशनल हो गया, आपसे पूछा गया है कि हाँ बताओ हमारे देश में करप्शन की हालत क्या है और हमारे स्टेट में क्या करप्शन, जो कोई भी करप्शन इंडेक्स के बारे में आपको लिखना है तो आप क्या लिखोगे, तो वहाँ पे हम करप्शन के बारे में बहुत सारी चीज़ें उजागर कर देते हैं, दैट्स फाइन। फिर उजागर करते करते हम लोग स्टेट के खिलाफ में बोलने लग जाते हैं और कई बार ये देखा गया है कि हम लोग इस लेवल तक चले आते हैं कि वहाँ पे सब कुछ गड़बड़ चल रहा है, बहुत ज़्यादा पेसिमिस्टिक हो जाते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा उससे निराश, निराशा हमारे हताशा इवनली आंसर्स में दिखने लग जाती है। ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। मतलब आपको पॉजिटिव निगेटिव दोनों लिखना है और बैलेंस बनाकर जब आप कंक्लूड कर रहे हो तो वहाँ पर ऑप्टिमिज्म झलकना चाहिए, मतलब आशावादी दृष्टिकोण झलकना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यदि टीचर ने आपके आंसर को पूरा यदि ए टू जेड पढ़ लिया एक बार और वही चीज़ आपका पूरा डायरेक्शन तैयार कर देता है कि हाँ ये लड़का इस तरह का है, तो इस चीज़ को विशेष ध्यान रखें कि अपने आंसर को लिखते वक्त बहुत ज़्यादा इमोशनल मत हुआ करें, प्रॉपर दिमाग ला के प्रॉपर तरीके से लिखें, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट वन। हो सके तो प्रयास करें किसी भी क्वेश्चन को जब लिख रहे हैं तो उसमें हल्का ब्रेनस्टॉर्मिंग कर सकते हैं, दो चार कीवर्ड जनरेट करके फिर आप आंसर को लिखें, लेकिन अपने आंसर में बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। बैलेंस मिस नहीं होना चाहिए। यदि बैलेंस मिस हुआ मतलब यहाँ पर बड़ी दिक्कत आपको हो सकती है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें। क्या लिखना है हमें, अपने जो ओपिनियन बनाएंगे वो बैलेंस्ड ओपिनियन होना चाहिए। क्या होना चाहिए, हमारे, हमारे ओपिनियन बैलेंस्ड ओपिनियन होना चाहिए। That's a very very important one. Now एक दो चीज़ें और डिस्कस करते हैं, हालांकि अधिकांश चीज़ें लगभग, अ, मेजर चीज़ें हमने डिस्कस कर लिया है। अ, एक छोटी सी चीज़ आपसे चलते चलते और डिस्कस करूंगा। अ, देखिए क्या होता है कि because right now we are having such kind of you know, uh, situations with candidates. देखो इसमें से जब आप आंसर को लिख रहे होते हो तो स्टार्टिंग में आपके आंसर की क्वालिटी हो सकता है बहुत ही ख़राब है, मतलब आपको भी अपने आप में शर्म आने लग जाए कि भाई मेरा आंसर तो बहुत ख़राब आ रहा है, तो उसमें आप डिमोरलाइज मत हो, बिकॉज शुरू में आंसर क्वालिटी बाय डिफ़ॉल्ट हर किसी की ऐसी होती है। मतलब हम लोग भी टेस्ट सीरीज में कॉपी चेक कर रहे हैं तो वहाँ पर भी, अ, दिक्कतें होती हैं, मैंने आंसर क्वालिटी में बच्चों को देखा है, तो उसे पैनिक होने की जरूरत नहीं है। आप आंसर लगातार लिखते जाओ, अपने आप वो बेहतर हो जाएगी। मतलब ये कहावत है, घन घसे से कुलड़ा होए, जब जबर घसैया होए, तो ये आप आई डोंट नो कहाँ मैंने सुना है, बट दैट्स वेरी, uh, पावरफुल कि जो घन है, मतलब जो क्यूब है, उसको घिसने से कुल्हाड़ी बन जाता है यदि घिसने वाला कमिटेड हो।
तो यहाँ पे ज़रूरी है कि आपको घिसना होगा अपने आप को, तभी जाकर डिफरेंस क्रिएट होगा, है ना। स्टार्टिंग में उतना बेहतर क्वालिटी नहीं रहेगी, लेकिन धीरे धीरे उस आंसर क्वालिटी अपने आप बेहतर हो जाएगी। तो शुरू में बहुत मोरल डाउन करके मत करो। मोरल डाउन करके यदि आप काम करोगे तो हो सकता है आपको रिजल्ट प्रॉपर तरीके से जिस तरह से आप चाहते हो उस तरह से रिजल्ट आपको ना मिल पाए। That's very important for you, है ना। तो चलो, हालांकि कहने के लिए भी बहुत सारी चीज़ें हैं, वो हम लोग कहेंगे बाद में हालांकि, लेकिन फिलहाल डिस्कशन को वाइंड अप करते हैं। आपके पास कोई डाउट है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ में हमारा Telegram Group है राम सोनी psc, इसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो कोई क्वेरीज हैं, डाउट्स हैं तो यहाँ भी आके आप पूछ सकते हैं। तो चलिए मुलाकात करते हैं फिर, तब तक के लिए bye, take care, have wonderful day, keep forward and take care and wish you all the best for exams. That's all.